जी टीवी के one of the most popular show Kum Kum Bhagya के लीड एक्ट्रेस पर आई है बड़ी अपडेट सामने। टीवी इंडस्ट्री की one of the most popular actress Yesha Rughani निभाएंगे शो में 20 साल के जनरेशन लीप के बाद फीमेल लीड का कैरेक्टर। क्या है फुल डिटेल्स Kum Kum Bhagya की न्यू लीड एक्ट्रेस से जुड़ी हुई बड़ी अपडेट, आइए जानते हैं आज की इस एक्सक्लूसिव वीडियो में। वेल आपको बता दें, इन दिनों वैसे ही makers popular show Kumkum Bhagya की कहानी को मोर इंटरेस्टिंग बनाने के लिए शो में कई बड़े बड़े चेंजेस लेकर आ रहे हैं। तो वहीं अब ताज़ा रिपोर्ट्स की माने तो खबरें हैं कि शो जल्द ही 20 साल का लंबा जनरेशन लीप लेता हुआ नजर आएगा, जिसके बाद शो की कहानी प्राची की बेटी पर आधारित होती हुई नजर आएगी। यानी कि अब इस रोल के लिए मेकर्स कई बड़े बड़े एक्टर्स को अप्रोच कर रहे हैं जो कि टीवी इंडस्ट्री से हैं। तो वहीं खबरें कि इस लिस्ट में पहला नाम Yesha Rughani का सामने आ रहा है। यानी कि लेटेस्ट रिपोर्ट्स की माने तो कहा जा रहा है कि Yesha Rughani हमें Kum Kum Bhagya की अपकमिंग कास्ट का हिस्सा होती हुई नजर आ सकती हैं, जो कि इस पॉपुलर शो के मेकर्स यानी कि एकता कपूर के द्वारा अप्रोच की गई हैं शो में फीमेल लीड रोल के लिए। आपको बता दें खबरें कि Yesha Rughani अगर इस पॉपुलर शो के मेकर्स के द्वारा फाइनलाइज कर दी जाती हैं तो एक्ट्रेस ही शो की अपकमिंग जनरेशन लीप की बात की कहानी में as a female lead actress के तौर पर यानी कि रणबीर और प्राची की बेटी बनकर ही हमें शो में नजर आएंगी। वेल आपको बता दें फिलहाल मेकर्स के द्वारा एक्ट्रेस के किरदार पर कुछ ज़्यादा अपडेट्स तो खुलकर नहीं सामने रखी गई, मगर रिपोर्ट्स यहाँ तक सामने आ रही हैं कि एक्ट्रेस को मेकर्स के द्वारा अप्रोच किया गया है, जो कि टीवी की एक फेमस एक्ट्रेस हैं Yesha Rughani. इससे पहले कभी कभी इत्तेफाक से, हीरो, गायब मोड ऑन, मुस्कान और पॉपुलर शो जीत गई तो पिया मोरे जैसे बड़े शोज़ में अपने कैरेक्टर्स को लेकर वैसे ही लाइमलाइट का विषय बन चुकी हैं। अब देखना ही होगा कि अगर एक्ट्रेस इस शो के मेकर्स के द्वारा फाइनल की जाती हैं तो एक्ट्रेस को शो का कितना अच्छा रिस्पांस मिलता है एज फीमेल लीडिंग कास्ट के तौर पर। तो वेल आप Yesha Rughani को इस फेमस शो Kum Kum Bhagya की न्यू लीड एक्ट्रेस के तौर पर देखना चाहते हैं कि नहीं? वेल अपनी राय शेयर कीजिए नीचे कमेंट सेक्शन में। इस वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.